Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज 23 सितंबर 2022 है, तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हमें कवर करने हैं। हमारा first article India hypertension control initiative के बारे में है। हाइपरटेंशन का मतलब होता है ब्लड प्रेशर का बढ़ जाना। बहुत ही आम है, आप सभी इसके बारे में सुनते और जानते रहते हैं। India को अभी हाल फिलहाल में 2022 UN inter agency task force और WHO special programme जो प्राइमरी हेल्थ केयर अवार्ड है वो ग्रांट किया गया है। सो, ये जो अवार्ड मिला है वो India के हाइपरटेंशन कंट्रोल इनिशिएटिव के लिए दिया गया है, because India ने जो हाई ब्लड प्रेशर है उसे कंट्रोल करने के लिए अंडर दिस इनिशिएटिव काफ़ी अच्छा काम किया। तो बात करते हैं इस इनिशिएटिव के बारे में। इसे लॉन्च किया गया था 2017 में। ये कोलैबोरेटिव इनिशिएटिव है। कोलैबोरेटिव इनिशिएटिव का मतलब ये है कि इसमें एक से ज़्यादा एंटिटीज इन्वॉल्व होंगी। तो कौन-कौन इन्वॉल्व है जानिए। Ministry of Health, Indian Council of Medical Research ICMR, state governments राज्यों की सरकारें और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO भी इसमें शामिल रहा। एम क्या है? एक बढ़िया सा टारगेट या गोल इसमें बनाया गया है, that is 2025 तक जो हाई ब्लड प्रेशर है उसमें हम 25% की कमी लेकर आएंगे। मतलब जो भी लोग इससे प्रभावित होते हैं उनकी संख्या को 25% तक कम किया जाएगा। नोडल मिशन जो है IHCI का, ये फंडामेंटली यही है कि हमें हाइपरटेंशन की जो एक्टिविटी है या जो इशू है उसमें इंटरवेंशन दिखाना है नेशनल हेल्थ मिशन के एम्बिट में। हम इसमें करते क्या हैं, क्या स्ट्रेटजीज ऑप्ट की गई हैं अंडर दिस इनिशिएटिव। सबसे पहले तो ड्रग डोज स्पेसिफिक स्टैंडर्ड तैयार करके एक ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल डिसाइड किया गया है जो भी लोग हाइपरटेंशन से प्रभावित हैं उनके लिए। ये इंश्योर किया जाएगा कि जो प्रोटोकॉल मेडिकेशन है वो सभी लोगों को पर्याप्त मात्रा में मिले। इसके अलावा डिसेंट्रलाइजेशन किया जाएगा केयर का, लगातार फॉलोअप लिए जाएंगे जो भी पेशेंट इसके केयर में आते हैं, और अगर उनकी मेडिसिन्स खत्म हो जाती हैं तो फिर से रिफिल किया जाए मेडिसिन्स को हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स के माध्यम से। टास्क शेयरिंग की जाए, ऐसा नहीं कि एक व्यक्ति को आपने सारी जिम्मेदारी दे दी है और वो इफिशियंसी के साथ काम कर नहीं पा रहा है। तो जो भी हेल्थ स्टाफ हैं उनका काम डिवाइड हो और सभी लोग अपने अपने जो डेजिग्नेटेड काम है, ड्यूटीज़ हैं, उनको फॉलो करें। क्या इससे कुछ फ़ायदा मिला? बिल्कुल, अगर अवार्ड मिला है तो कोई ना कोई फ़ायदा तो मिला होगा। जिन भी लोगों को ट्रीट किया गया, लिया गया था कि हाँ इस आप लोगों को ट्रीट किया जाएगा अंडर दिस इनिशिएटिव, उनमें से लगभग आधे लोगों को ब्लड प्रेशर में कंट्रोल मिला है, मतलब कि राहत मिली है, तो मतलब इसका फ़ायदा भी हुआ है।
हमारा next article dugong conservation reserve के बारे में है। तमिलनाडु की सरकार ने अभी हाल ही में India का पहला डुगोंग कंजर्वेशन रिजर्व नोटिफाई कर दिया है। इसके बारे में देखिए बात तो काफी लंबे समय से चल रही है, इसके पहले भी ये न्यूज़ में आया है और हमने इसे डिस्कस भी किया है। कई बार न्यूज़ रिपीट होती है तो आपका रिविजन हो जाता है। यहाँ पर देखिए डुगोंग को आप सी काउ या समुद्री गाय भी कहते हैं, बिकॉज ये हर्बीवोर होते हैं, शाकाहारी होते हैं और जो सी ग्रास होती है उसको खाते हैं, इसीलिए हम इनको कई बार समुद्री गाय या सी काउ बोलते हैं। डुगोंग कंजर्वेशन रिजर्व जो है इसे पाक बे में नोटिफाई किया गया है। मैप में लोकेशन देखना जरूरी है। ये India का तमिलनाडु का रीजन है, ये है श्रीलंका। यहाँ पर ये जो पूरा हिस्सा आपको दिख रहा है ये पाक बे का है। ये है गल्फ ऑफ मन्नार और ये है जिसे कहा जाता है पॉपुलरली एडम्स ब्रिज। ये वही ब्रिज है जिसे माइथोलॉजिकली भगवान राम ने श्रीलंका तक जाने के लिए बनाया था, जिसके बाद रामायण में जो एक पार्ट है वॉर का वो हुआ था। तो ये एडम्स ब्रिज आपको यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। बाकी ये बे ऑफ बंगाल का पूरा रीजन है, यहाँ पर इंडियन ओशन का हिस्सा आपको दिखाया गया है। तो मैप में आपने ये लोकेशन स्पॉट कर ली है। जो रिजर्व है इसमें कोस्टल वाटर आपको मिल जाएगा थंजावुर का और पुदुकोट्टई डिस्ट्रिक्ट का। जो मूव है इसका ऑब्जेक्टिव बिल्कुल यही है कि हम डुगोंग्स को बचाएं, जो इकोलॉजिकल इंटरवेंशन है उसके माध्यम से, बिकॉज डुगोंग सी इकोलॉजी के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। अगर ये पर्याप्त मात्रा में हैं तो जो सी ग्रास बेड्स हैं वो इम्प्रूव होते हैं, उनकी मदद से जो कई सारी फिशेस हैं, मरीन फौना है, वो इम्प्रूव होता है। डुगोंग, जिन्हें डुगोंग डुगोंग भी कहा जाता है, ये हर्बीवोर मैमल स्पीसीज है। एक तो ये शाकाहारी होते हैं, दूसरा मैमल होते हैं। ये एग्स ले नहीं करते, ये बच्चे पैदा करते हैं। फर्दर जो डुगोंग है ये मैनेटीज के कजिन्स होते हैं। मैनेटीज भी एक प्रकार का सी काउ ही होता है, लेकिन थोड़ा सा अंतर होता है मैनेटीज से। जैसे जो मैनेटीज होते हैं ये फ्रेश वाटर एरिया में ही रहते हैं, जबकि डुगोंग एक मरीन एनिमल है तो ये समंदर में रहते हैं। कॉमनली इन्हें सी काउ कहते हैं। ये पीसफुली बिना किसी इंटरवेंशन के शांति से सी ग्रासेस पर अपना काम करते हैं और जो कोस्टल वाटर का एरिया रहता है उसी में सर्वाइव करते हैं। इनके कंजर्वेशन स्टेटस की बात करते हैं तो आईयूसीएन की रेड लिस्ट में ये वल्नरेबल है, साइट्स के अपेंडिक्स वन में है और wild life protection act of 1972 के शेड्यूल वन में है। शेड्यूल वन का मतलब ये होता है कि हाईएस्ट प्रोटेक्शन इनको दी गई है। इनका जो जीवन होता है आमतौर पर वो सत्तर सालों का होता है, इंसानों जैसा ही आप समझ सकते हो। थर्टीन फिट तक इनकी हाइट होती है। फर्दर आईयूसीएन रेड लिस्ट में वल्नरेबल हैं, वो तो मैंने आपको बता ही दिया। इनका वेट 270 केजी के आसपास होता है और वहाँ पे जो ग्रासेस वगैरह हैं उसे ही ये खाते हैं। तो बेसिक बातें डुगोंग के बारे में आप जान गए। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल अंबेडकर सर्किट के बारे में है। यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने हाल ही में एक स्पेशल टूरिस्ट ट्रेन को अनाउंस किया है जो अंबेडकर सर्किट को कवर करेगी। देखिए, अंबेडकर सर्किट, इसे कई बार पंच तीर्थ भी कहा जाता है। अब पंच तीर्थ कह रहे हैं, इसका मतलब यह है कि इसमें पांच लोकेशंस इन्वॉल्व होंगी। इसे फॉर द फर्स्ट टाइम 2016 में प्रपोज किया गया। ये जो टूरिस्ट सर्किट है ये भारत के 15 टूरिस्ट सर्किट में से एक है, जिसे स्वदेश दर्शन स्कीम के माध्यम से 2014-15 में डिसाइड किया गया। अब देखिए टूरिस्ट सर्किट होता क्या है ना कि जैसे मान लीजिए आप भगवान राम से एसोसिएटेड प्लेसेस को विजिट करना चाहते हो, तो आपको कोई एक ऐसी ट्रेन मिल जाए जिसमें बैठ के आप सभी लोकेशंस को एक बार में विजिट कर लो, आपके लिए कितनी सहूलियत और आराम हो जाएगा। बिल्कुल वैसे ही अंबेडकर जी से संबंधित जो भी जगहें हैं आप उन्हें विजिट करना चाहते हो तो कोई एक ऐसी ट्रेन हो जो अंबेडकर जी से रिलेटेड जो भी प्लेसेस हैं वहां तक आपको एक बार में विजिट करवा दे, तो आपको काफी सहूलियत हो जाएगी। तो देखिए एक लोकेशन है यहाँ पे जहाँ पे उनका डिमाइस हुआ, महापरिनिर्वाण भूमि उसे कहा जाता है, ये दिल्ली में है। दूसरी लोकेशन यहाँ पे दिखाई गई है उनकी जन्मभूमि, जो उनका बर्थ प्लेस है महाव में। तीसरी लोकेशन यहाँ पे उनकी दीक्षा भूमि है नागपुर में। और चौथा है चैत्य भूमि मुंबई में, जहाँ पे उनका क्रिमेशन किया गया, प्लेस ऑफ क्रिमेशन। अब आपको लग रहा होगा कि अभी मैंने बोला पंचतीर्थ और यहाँ पे मैप में केवल चार ही लोकेशन दिखाई जा रही है, तो ये पांचवी वाली लोकेशन कहाँ गई? एक्चुअली में जो पांचवी वाली लोकेशन है वो India में है ही नहीं, दैट इज शिक्षा भूमि। ये लंदन में लोकेटेड है जहाँ पे वो रहे और उन्होंने अपनी पढ़ाई की। तो जो आइडिया है सर्किट के पीछे वो ये है कि टूरिस्ट जो दलित कम्युनिटी के हैं वो लोग पिलग्रिमेज के तौर पे विजिट करते हैं अंबेडकर जी से जुड़े हुए लोकेशंस को। उनके अलावा भी जो लोग हैं जो इंटरेस्ट रखते हैं अंबेडकर जी के बारे में जानना और समझना चाहते हैं वो भी इन लोकेशंस को विजिट कर सकें। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल निजाम के स्वॉर्ड यानी कि तलवार के बारे में है। निजाम का जो स्वॉर्ड है वो एक आइटम है जिसे India वापस लाया जा रहा है ग्लासगो स्कॉटलैंड के लाइफ म्यूजियम से। निजाम तलवार ये फोर्टीन सेंचुरी की एक सेरिमोनियल स्वॉर्ड है। सेरिमोनियल स्वॉर्ड होने का मतलब यह है कि इस तलवार से लड़ाई नहीं लड़ी जाती थी। अब आप इस तलवार का शेप देखिए, ये एक सांप की यानी कि स्नेक की आकृति में है। तो अब इससे लड़ाई तो क्या ही लड़ने जाएंगे, लड़ने जाएंगे तो जान को ही खतरा होगा, खुद ही मारे जाएंगे। जो इंडो पर्शियन डिजाइन है उसमें इसको तैयार किया गया था 1350 सेंचुरी के आसपास। जो स्वॉर्ड है ये स्नेक के शेप में है, तो मतलब काफी खूबसूरत आपको लग भी रहा होगा, एक यूनिक साइज का स्ट्रक्चर है। हालांकि ऑब्वियसली इसका इस्तेमाल लड़ाई में तो नहीं किया जा सकेगा। इसका जो किनारा है वो सेरेटेड है, दांतेदार है, मतलब किसी ने हमला किया तो हाँ डिफेंस तो आप कर ही सकते हो इससे। बाकी इसमें जो डेमेसीन पैटर्न है वो भी इनकॉर्पोरेट किया गया है। डेमेसीन पैटर्न का मतलब है pattern that is related to Damascus. Damascus is a city in Syria, तो वहां का जो स्टाइल है वो भी इसमें फॉलो किया गया है। गोल्ड एचिंग यानी कि इनग्रेविंग की गई है एलिफेंट और टाइगर की इस स्वॉर्ड के ऊपर, तो बहुत ही स्पेसिफिकली इसको डिजाइन किया गया है, इसीलिए इसे महत्व भी दिया जा रहा है। महबूब अली खान असफ जाह सिक्स जो निजाम थे हैदराबाद के 1896 से 1911 के ड्यूरेशन में, उन्होंने इसे एग्जिबिट किया था जब 1903 में दिल्ली दरबार लगा था, इंपीरियल दरबार उस टाइम पे। जो स्वॉर्ड है 1905 में इसे जनरल सर आर्किबाल्ड हंटर ने खरीद लिया था, जो उस समय कमांडर इन चीफ हुआ करते थे बॉम्बे कमांड के। ये उन्होंने खरीदा था, खरीदा था महाराजा किशन प्रसाद बहादुर यमीन उस सल्तनत जो हैदराबाद के प्राइम मिनिस्टर थे उनसे। तो ये तो कुछ फंडामेंटल हो गए स्पोर्ट के बारे में। हमारा next article national programme on high efficiency solar PV modules के बारे में है। कैबिनेट ने अभी हाल ही में प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम को इंप्लीमेंट कर दिया है, जो पीवी मॉड्यूल्स हैं, फोटोवोल्टिक मॉड्यूल्स हैं, उनके लिए। National programme on high efficiency solar PV module, ये इस प्रोग्राम को नाम दिया गया है। प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम के बारे में मैंने आपको बताया था। इसमें क्या होता है कि सपोज करिए कि आप 100 यूनिट का प्रोडक्शन करते हो, ठीक है, तो 100 यूनिट का जो आपका प्रोडक्शन है ना, इस पे आपको कोई फायदा नहीं मिलेगा। सरकार कहती है कि आप अगर और ज़्यादा प्रोडक्शन करोगे तो हम आपको फायदा देंगे। लाइक like, अगर आपने 100 यूनिट का प्रोडक्शन आपने पहले किया था और आपने 100 यूनिट का प्रोडक्शन और बढ़ा दिया, मतलब आपका जो प्रोडक्शन है अब वो 200 यूनिट का हो गया, तो 100 पहले वाला तो छोड़ दो क्योंकि वो तो आप करते ही थे। ये जो एडिशनल 100 यूनिट का आपने प्रोडक्शन किया है, सपोज करते हैं कि एक यूनिट को प्रोड्यूस करने में आपके पाँच रुपए खर्च हो रहे हैं, तो 100 यूनिट एडिशनल प्रोडक्शन में आपके पाँच सौ रुपये खर्च हो गए। सरकार बोलेगी कि इसमें हम आपको कुछ फायदा दे देंगे। ये जो फायदा होता है ये चार परसेंट से लेकर बारह परसेंट तक होता है। मतलब कि पाँच सौ रुपये अगर आपका जो एडिशनल खर्च हुआ है उसका हो सकता है कि दस परसेंट, पचास रुपये सरकार आपको दे दे। अब इससे बड़ा फायदा हो जाता है, पचास रुपये आपको एक्स्ट्रा मिल गए। तो इसका काम दो तरीके से किया जा सकता है। इसकी मदद से आप अपने प्रोडक्ट का प्राइस गिरा सकते हो, मतलब आप मार्केट में ज़्यादा कॉम्पिटेटिव बन सकते हो। दूसरा ये कर सकते हो आप कि आपको एडिशनल फायदा हो रहा है तो आप कुछ और यूनिट्स खोलोगे, कुछ और यूनिट्स खोलोगे तो आपका प्रोडक्शन और बढ़ेगा, प्रोडक्शन और बढ़ेगा तो ज़्यादा लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगा और आपको ज़्यादा फायदा होगा। आप कोशिश करोगे ना और प्रोडक्शन होगा तो और फायदा मिलेगा। तो इस तरीके से वो इंसेंटिवाइज करते हैं कि ज़्यादा प्रोडक्शन यूनिट्स खुलें, ज़्यादा सामान कॉम्पिटिटिव रहे और एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो। तो ये तो बेसिक ऑब्जेक्टिव होता है। अलग अलग फील्ड के लिए सरकार ने प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम को शुरू किया है। इसके लिए नोडल मिनिस्ट्री है ministry of new and renewable energy. इसके माध्यम से हम एक ऐसा इकोसिस्टम डेवलप करना चाहते हैं जहां पर हम हाई सोलर, हाई इफिशियंसी वाले सोलर पीवी मॉड्यूल्स डेवलप कर सकें। पीवी का मतलब होता है फोटोवोल्टिक मॉड्यूल, जिसका इस्तेमाल सोलर सेल के साथ अटैच करके इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने के लिए किया जाता है बाय दी सोलर पावर, या जो सौर ऊर्जा होती है उसके माध्यम से। क्योंकि अभी भी जो पीवी मॉड्यूल्स हैं हम उनको इंपोर्ट करते हैं, हम अच्छी क्वालिटी के पीवी मॉड्यूल्स India में नहीं बना पा रहे हैं, इसीलिए जो सोलर एनर्जी का फील्ड है हमारा अभी भी वो सस्ता नहीं हो पाया है, कॉम्पिटिटिव नहीं बन पाया है। अब देखिए किसको इस स्कीम का फायदा मिलेगा। इसको एक ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन प्रोसेस के माध्यम से ऑप्ट किया जाएगा। ऐसा नहीं कि ये आजीवन काल तक आपको फायदा मिलता रहेगा। पांच सालों के लिए ये स्कीम है जिसमें उन्हें इंसेंटिवाइज किया जाएगा। फायदा ये होगा कि 65,000 मेगावाट पर एनम की इफिशियंसी वाले जो फ्यूल्स, ये जो पीवी मॉड्यूल्स हैं हम उनको डेवलप कर पाएंगे। इससे एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा और इन्वेस्टमेंट होगा, वो मैंने आपको बताया कैसे होगा। ये इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन की तरह काम करेगा, मतलब हमें कम इंपोर्ट करना पड़ेगा। इससे 1.37 लाख करोड़ का इंपोर्ट हम रोक पाएंगे। फर्दर रिसर्च एंड डेवलपमेंट को भी बढ़ावा मिलेगा सोलर पीवी मॉड्यूल्स में। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल फाइलोसिस के बारे में है। फाइलोसिस एक बबल जैसा जीव है जो हमें कभी मिला था और इसको लेकर बड़ी मिस्ट्री बनी रही है।
समझ में नहीं आ रहा था कि एग्जैक्टली ये कौन सा जीव है। अजीब सा क्रीचर फाइलोसिस। कई बार इसीलिए इसे एलियन गोल्डफिश कहा जाता था। जो फॉसिल एक्सपर्ट्स हैं वो दशकों से समझ नहीं पाए कि एग्जैक्टली ये क्या है। टाइफ्लोसिस वेलेसी ये आज से 330 मिलियन साल पहले रहा करते थे। इन्हें जो Bear Gulch limestone fossil site है मोंटाना यूएस में, वहां लेट 1960s में खोजा गया। ये एक एंशिएंट सी एनिमल है। काफी स्ट्रेंज रहा, हमें समझ में नहीं आया एग्जैक्टली ये क्या है, हम इसे कैसे क्लासिफाई करें। And that is the reason कि जो टेक्सोनॉमिक प्लेसमेंट है वो उसका अभी 50 सालों तक हो नहीं पाया। लेकिन अभी साइंटिस्ट कह रहे हैं कि नहीं, हम इसे मॉलस्क की कैटेगरी में डाल सकते हैं। मॉलस्क मरीन फाइलम होते हैं जिसमें स्नेल, क्लैम, ऑक्टोपस वगैरह आते हैं। मतलब ऐसे जीव आते हैं जिनकी स्किन बड़ी सॉफ्ट होती है, सॉफ्ट बॉडी होती है। कई बार उनके प्रोटेक्शन के लिए उनके पास एक हार्ड शेल भी होती है। तो इसी कैटेगरी में अब ये जो फाइलोसिस है इसको डाला जा रहा है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल श्रिंकफ्लेशन के बारे में है। कंपनीज श्रिंकफ्लेशन का इस्तेमाल करते हैं ताकि कंज्यूमर्स की बाइंग पावर जो है वो प्रभावित ना हो और उन्हें फायदा मिलता रहे। श्रिंकफ्लेशन क्या होता है? श्रिंकफ्लेशन को अगर आप सीधे-सीधे कहें तो ये आपकी आंखों का धोखा है। आपको लगता है कि आपको वही सामान उसी दाम में मिल रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। प्राइस तो वही है, लेकिन जो सामान आपको पहले मिल रहा था अब वो नहीं मिल रहा, उसमें थोड़ी बहुत कमी कर दी गई है। इसमें होता क्या है कि प्रोडक्ट की क्वांटिटी को कम कर दिया जाता है प्राइस को बिल्कुल वही बनाए रखने के लिए। एग्जाम्पल के तौर पे आपकी आइसक्रीम में जो स्कूप है उसको कम कर दिया जाए, या फिर आपके चिप्स के पैकेट में चिप्स को कम भरा जाए, लेकिन जो चिप्स का प्राइस है दस रुपए या पांच रुपए उसे बिल्कुल स्टैटिक रखा जाए। आखिर ऐसा करने की आवश्यकता क्यों पड़ती है? श्रिंकफ्लेशन में इन जनरल मटेरियल या इंग्रेडिएंट जो इस्तेमाल होता है अगर वो एक्सपेंसिव हो गया तो जो इनपुट कॉस्ट है वो बढ़ जाती है। इस लिहाज से उस प्रोडक्ट में इन्फ्लेशन आ जाता है। लेकिन मार्केट में है हाई कंपटीशन। आपने चिप्स के पैकेट के दाम बढ़ा के दस रुपए से बारह कर दिए, लेकिन बाकी कंपनीज ने दस रुपए पर मेंटेन किया हुआ है, तो आपके चिप्स की डिमांड घट जाएगी। ऐसी स्थिति में आप बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि आप अपने चिप्स के पैकेट को महंगा करें। ऐसी स्थिति में सबसे अच्छा विकल्प तो ये है कि आप पैकेट में कम चिप्स भरना शुरू कर दीजिए, लेकिन उसके प्राइस को दस रुपए ही रखिए। इसे ही कहा जाता है श्रिंकफ्लेशन, ताकि आपका जो प्रॉफिट मार्जिन है वो मेंटेन रहे। लेकिन ऐसा नहीं कि ऐसा करने के लिए आप केवल सामान या जो क्वांटिटी है उसे कम करके ही फायदा कमा सकते हैं। कई बार इसका एक दूसरा तरीका भी अपनाया जाता है। जैसे कि एक और तरीका ये हो सकता है कि आप कोई इंग्रेडिएंट उसमें से कम कर दें। जैसे कि पहले जो कैडबरी डेयरी मिल्क आता था उसमें एक जो ऊपर का पैकेट होता था उसके नीचे एक गोल्डन कलर का पैकेजिंग और होता था जिसके अंदर चॉकलेट होता था। जो महंगे चॉकलेट्स अभी आप खरीदोगे अस्सी रुपए के, सौ रुपए के, उसमें वो सिल्वर पैकेजिंग अभी भी होती है। लेकिन अगर आप बीस रुपए वाला कैडबरी डेयरी मिल्क खरीदो तो वो एक सिंगल पैकेट में होता है। तो उन्होंने अंदर वाले पैकेट को हटा दिया, तो इससे उनकी कॉस्ट कम हो गई।
वो सेम क्वांटिटी आपको दे सकते हैं, उसी प्राइस पे दे सकते हैं और अपनी कॉस्ट भी उन्होंने कम कर ली, तो इसे भी श्रिंकफ्लेशन ही कहा जाएगा। बाकी आप देखो जैसे कि पार्ले जी बिस्किट है, उसमें अंदर कोई पैकेट नहीं होता, एक पैकेट होगा सीधा उसके अंदर बिस्किट होगा। बाकी आप दूसरे बिस्किट्स खरीदो तो अंदर हार्ड पैकेजिंग होती है, वो महंगे बिस्किट्स जो होते हैं। तो ये भी तरीके होते हैं जिसके माध्यम से आप अपने प्राइस को कंट्रोल करते हो। इंपैक्ट ये होता है कि इससे इन्फ्लेशन का प्रभाव नहीं पड़ता उन आइटम्स पर, थोड़ा बहुत अमाउंट कम कर दिया जाता है। इन जनरल वो इतना अमाउंट कम करते हैं ना, या इतना क्वांटिटी कम करते हैं कि आपको पता भी नहीं चलता, लेकिन धीमे धीमे समझ में आने लग जाता है कि अब कम मिल रहा है। तो इसके क्या उपाय हो सकते हैं? सरकार कुछ मैक्रो इकोनॉमिक पॉलिसीज ऑप्ट करे जिसके माध्यम से इन्फ्लेशन को कंट्रोल किया जाए, ताकि जो कंपनीज हैं उन्हें ऐसा करना ना पड़े। दूसरा ये कि right to information consumer protection act of 2019 का पार्ट है, जिसके माध्यम से कोई भी व्यक्ति जान सकता है कि पहले उन्हें क्या quantity, quality, potency, purity standard मिलता था किसी भी गुड्स का और अब क्या मिल रहा है, they can know. तीसरा कि अगर कोई भी चेंज किया गया किसी कंपनी के द्वारा किसी स्पेसिफिक प्रोडक्ट में, तो सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी इस बात की जानकारी कंज्यूमर्स को दे दे, देखो भैया इन्होंने ये चेंज कर दिया है, प्राइस तो वही है लेकिन अब आपको सामान कम मिलेगा, ताकि कंज्यूमर्स अवेयर रहें कि एग्जैक्टली वो क्या कंज्यूम कर रहे हैं। हमारा next article United Nation Security Council के बारे में है। हाल ही में India के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव ने एड्रेस किया यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग को। टॉपिक रहा promote common security through dialogue and cooperation. UN charter 1945 के माध्यम से यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को बनाया गया। यूनाइटेड नेशंस के टोटल 6 ऑर्गन्स हैं, उनमें से एक है यूएनएससी। अगर एक यूएनएससी है तो बाकी के 5 कौन से हैं? उनमें दूसरा है यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली, जो वर्ल्ड पार्लियामेंट की तरह होता है। तीसरा है ट्रस्टीशिप काउंसिल। जब डीकोलोनाइजेशन का प्रोसेस चल रहा था तो ऐसी स्थिति आ रही थी कि कई सारे ऐसे देश थे जो अपना एडमिनिस्ट्रेशन नहीं संभाल सकते थे। थोड़े समय के लिए उन देशों को संभालने की जिम्मेदारी ट्रस्टीशिप काउंसिल को दे दी जाती थी। हालांकि अब कोई देश ऐसा नहीं रह गया जिसे ट्रस्टीशिप काउंसिल की जरूरत पड़े, इसीलिए ये संस्था मोर एंड लेस अब काम नहीं करती। Economic and social council, international court of justice और सेक्रेटेरिएट ये लगातार काम कर रहे हैं। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को जिम्मेदारी दी गई है कि वो इंटरनेशनल पीस और सिक्योरिटी को मेंटेन करें, जो इनसे होता नहीं है। ये फर्दर ग्लोबल मल्टीलैटरलिज्म को भी प्रमोट करने की कोशिश करते हैं। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में 15 मेंबर होते हैं, 5 होते हैं परमानेंट और 10 नॉन परमानेंट। जो 5 परमानेंट हैं उनमें शामिल हैं चाइना, फ्रांस, रशिया, यूके और यूएसए। इनका बाकी जो 10 होते हैं नॉन परमानेंट वो 2 साल के लिए चुने जाते हैं और स्पेसिफिक रीजन से आते हैं, जैसे कि अफ्रीकन और एशियन स्टेट्स से 5 लोग आएंगे, ईस्टर्न यूरोपियन स्टेट से 2 और 1, यहाँ पर 1 है, लैटिन अमेरिकन स्टेट से 2 और वेस्टर्न यूरोपियन और अदर स्टेट से 2, ताकि हर रीजन को रिप्रेजेंटेशन मिल जाए। काउंसिल में एक कंट्री के पास एक वोट होता है। अगर 15 मेंबर्स हैं तो किसी भी रेजोल्यूशन को पास होने के लिए 9 वोट्स की रिक्वायरमेंट इन जनरल होती है।
लेकिन अगर किसी भी परमानेंट मेंबर ने नो वोट कर दिया तो ये वीटो की तरह काम करता है और प्रस्ताव रोक दिया जाता है। 2009 में एक बहुत ही कठिन प्रश्न पूछा गया था। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में जो 10 नॉन परमानेंट मेंबर होते हैं उनका टर्म क्या होता है? खैर, ये आसान प्रश्न था। सही जवाब इसका बी यानी कि दो साल था। रिविजन करेंगे। India हाइपरटेंशन कंट्रोल इनिशिएटिव 2025 तक हमें 25 परसेंट रिलेटिव रिडक्शन करना है, ये तो शुद्ध रूप से सही है। India first dugong conservation reserve Gujarat के कोस्ट लाइन पे, एकदम गलत है भाई, ये तो तमिलनाडु के कोस्ट लाइन पे है। डुगोंग को wild life protection act of 1972 के शेड्यूल वन में डाला गया है, that is highest protection, that is true, ये सही है। श्रिंकफ्लेशन, जहां पे गुड्स और सर्विसेज का जो प्राइस है वो अनकंट्रोलेबली बढ़ता है एक डिफाइंड पीरियड ऑफ टाइम में, ये बिल्कुल गलत है। यहाँ पे दाम सेम रहता है, क्वांटिटी कम कर दी जाती है। तो हमारा आज का ये सेशन यहाँ पे समाप्त होता है। बहुत बहुत धन्यवाद।